मौतरम सुरूरी साहब मौतरम गुपता साहब यहां हमारे जितने भी कांग्रस के हमारे सीनियर साथ ही है अब सब का नाम मैं लेने नहीं सकता हूँ मैं तो पहले अपनी बात कहूँगा जैसे सुरूरी साहब ने कांग्रस से स्तीफा दिया है वैसे मैंने भी दिया है आज पूरे जमू कश्मीर में जो हमारे कांग्रस के सीनियर लोग है वो सारे मेरी तरफ है जैसे मैं हूँ वैसे सारे लोग आज है लेकिन जहां तक आज़ाद साहब का सवाल है हमने मैं अपनी बात कहूंगा मैंने अपनी पूरी जिन्गी जो है इस कांग्रेस के लिए है मैंने इस कांग्रेस के लिए ना रात देखी है ना दिन देखा और मैंने इमानदारी से काम किया बेमानी से काम नहीं किया क्योंकि न्याद साब मुनिश्टर रहे मैं कुछ भी कर सकता था आजाद साब चीफ मुनिश्टर रहे मैं कुछ भी कर सकता था सुरूरी साब मुनिश्टर रहे हम इनके नाम पे कुछ भी कर सकते थे लेकर आज भी हमारे घर को कोई दे सकता है कि हमारे पास क्या है लेकर जहां तक आजाद साब का तालुक है मैं तो यह कहूँगा कि आजाद साब के लिए अगर हमारी जान भी जाए हमारा खून भी जहां आजाद साब के लिए लगे हम उसके लिए देने के लिए तैया जहां तक आजाद साहब का तालुक है वो किसी तारीफ के मोहताज नहीं आजाद साहब फकर हिंद रहे नेशनल लीडर रहे जमू कश्मीर के चीम मुनिस्टर रहे तो जो गुलाब ने भी आजाद साहब ने पूरे मलक में किया है आज यहा लेकर मैं तो यह कहूँगा कि उन लोगों को शर्म होनी चाहिए कि कुलाम ने भी आजाद साहब लोग अभी सोय होते थे वो यूनिस्टिक को देखने के लिए आते थे लोग अभी सोय होते थे वो हास्पिटल की बिल्डिंग को चक करने के लिए आते थे और वो आफसर्स क तेस मुजबूर मैंने देखे जहाज से गिंतरी करता था कि कितने लोग लगे हैं और आज यहां लोग दावा करें कि यह काम हमने किया मुझे यह लोग बताएं डोडा से लेके कुष्टवार से लेके गुंदों से लेके बदरवा से लेके कहीं भी हमारे अर्श्वाइज जि गुलाम नभी आजाद साब का इनागुरेशन तिलीगर में आपने जाना है गुलाम नभी आजाद साब का फोने जिन तोन गुलाम नभी आजाद का इनागुरेशन डंग बंगले में तुम लोगों ने आना है गुलाम नभी आजाद साब का पतर रगा है आप किसी जगह पे भी जाओ, हर जगा पे गुलाम नेभी आजाद साहब का नाम है, गुलाम नेभी आजाद साहब ने काम किया, लेकन आज की डेट में मैं आपको बताना चाहूंगा, हम को जैसे यहाँ मेरे बाई करन सिंग जी ने बताया कि जिला प्रेजिजिट का होना यहां जुरूरी था, लेकिन यह बद्वक्ती और बदकिस्मती होती है पार्टी की, कि अगर जिला प्रेजिजिट सुरूरी साब इंदरवाल से यहां पे पहुंच रहे हैं, तो हमारा जिला प्रेजिजिट कहीं नहीं, यह शर्म की बात है, तो मैं यही कहूंगा, एक तो यहां तज्वीज यह कि गारियां लगाने के लिए, दूसरी मैं आप से गुपता साथ साथ हम इस्तिहार भी लगाएं, हर पंचाइज में दस बंदरा पंदरा इस्तिहार हर जगा लगें, ताकि अगर ऑली वहां गारी नहीं जा सके, तो रास्ते में चलते चलते इस्तिहार को कोई पड़ सकता, उससे भी लोग यहां पर आ सकते हैं तिसरी में आप से यह गुजारिश करूआ कि जैसा कि अभी लोगों ने कहा कि गार्यों का बंदोबस होना चाहिए बड़ा जुरूरी है बहुत जुरूरी है उसके साथ साथ जिम्मवारी होनी चाहिए सिटेज कहां बनेगा सिटेज का इंचारिश कौन रहेगा सिटेज पे कोई कौन समालेगा उसके बाद ये भी जूरूरी है कि हर पंचाइट में इस वक俺द भी हमारे लोग है ऐसी कोई बात नहीं यहाँ ये कहा जाता है कि आज कांग्रस यहां कहीं नहीं है लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा गुलाम नेभी आजाद साथ का दोरा लगने दो गुलाम नेभी आजाद साथ के आने से यहां कांग्रस फिर जिन्दा हो जाई आपको ये बताना चाहूँगा चूंकि गुलाम कि cangres पार्टी को कि नहीं Clerk तर्टी मेंट मोगधवांू उन्रवि आसप के हमें प्रट करते ह् robi कि जैसे मेरे नहीं कर दो करने में मेरें नहीं कर दो में एक जल फोगती कि मेरे आजड का मुंइम और साथ कर दुदी में पार्टी का मिन एकी को रॉत